ये कहानी अलादिन नाम के एक राजा की उपर आधारित है जो दिमाग से पूरी तरह पैदल होता है अब पूरी तरह बेवकुफ होने की वज़े से वो अपने देश में क्या क्या करना में करता है ये हम आज की से एक्स्प्लेनेशन में देखने वाले हैं आज मैं जिस फिल्म के बाद से ही उसकी मा को मार दिया जाता है और इसके कुछ साल लगत्य कर दी जाती है और अब सिर्फ साथ साल की उम्र में आलादिन वाडिया का राजा बन जाता है इसके बाद सीन यहीं कट होता है और हम कुछ साल बात का सीन देखते हैं जहां आलादिन अब बड़ा हो च तो अलादिन उसे गोली मार देता है और खुद वो गेम जीत जाता है और इसी तरह वो अलम्पिक में 14 गोल्ड में जीता है और अपनी प्रजा को बोलता है कि जल्दी ही पूरी दुनिया हमारे आगे घुटने टेकेगी हम जल्दी ही न्यूक्लियर वेपन तयार कर लेंगे प अलादिन देखता है कि उसकी मिसाल बहुत ही चोटी बनी है अब ये देखकर अलादिन को बहुत गुसा आ जाता है और वो अपने साइंटिस नदाल को बुलाने के लिए तो अपने नदाल को मरवा दिया था अलादिन को इस बारे में कुछ याद नहीं होता पर जब वो अलादिन को बोलता है कि शायद आप ये बात बूल गए थे पर इस पर अलादिन हसते वे उसे बोलता है कि मैं भूला नहीं था और फिर वो उस साइंटिस को भी मरवा देता है इसके बाद अलादिन वापस अपने महल में आ जाता है जहां पर उसकी सिक्योरिटी में सिर्फ फलड़किया होती है दरसल अलादिन अपनी सिक्योरिटी के लिए से फलड़किया ही रखता है ताकि बाद में वो उन्हें बजा सके फिर जब अलादिन अपनी कार से बाहर निकलता है तब ही वाँ एक आदमी आकर उसे गोली मार देता है पर बाद में हमें पता चलता है कि ये आदमी अलादिन नहीं बल्कि उसका डुब्लीकेट था दरसल अलादिन हमेशा ही अपने साथ एक डुब्लीकेट रखता है ताकि जब भी उस पर हमला हो तो हमेशा उसका डुब्लीकेट ही मारा जाए अलादिन दिमाग से इतना चूतिया होता है कि वो अपनी duplicate की लाश को उठने के लिए बोलता है और फिर जब वो लाश नहीं उठती तो अलादिन अपने अंकल को इशारा करता है कि इसे भी मरवा दो फिर अलादिन के मां से जाते ही उसके चाचा तामीर किसी को फोन करते हैं और उसे बोलते हैं कि अलादिन इस बार भी बच गया और अब हमें उसके जैसे दिखने वाले किसी और को ढूणना होगा जो हमारा काम कर सके अब ये देखकर हम वीवर्स को पता चल जाता है कि अलादिन को उसके चाचा तामीर ही मरवाना चाते हैं ताकि वाडिया की पूरी सत्ता उनके हातों में आ सके इसके बाद ये लोग अलादिन के हमशकल को ढूणना शुरू करते हैं और उन्हें एक आदमी मिल भी जाता है जो बिल्कुल अलादिन की तरह दिखता था उसी दिवर पर हम और भी कई सरी लड़कियों की फोटोस देखते हैं जिनके साथ अलादिन अब तक पलंग तोड़ चुका है फिर अगले दिन जब अलादिन वीडियो गेम खेल रहा होता है कभी वहाँ पर उसके चाचा तामीर आते हैं और उसे बोलते हैं कि तुम्हें अमेरिका जाकर अपने परमाणू हत्यार बनाने के बारे में उन्हें सफाय देनी होगी और अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो वो लोग अपनी फोच को यहां बेचकर वाडिया पर कबज़ा कर लेंगे अब इस सुनकर अलादिन डिसाइड करता है कि वो अमेरिका जाएगा फिर अलादिन अमेरिका आ जाता है और अमेरिका के लोग सड़कों पर उसके खिलाफ नारे लगाते हैं दरसल अमेरिका के लोग चाते थे कि वाडिया में डेमोक्रेसी हो और कोई भी बेवकूफ और पागल राजय उन पर अत्याचार ना करे इसके बद अलादिन अपने सिक्योरिटी हेड से मिलता है जिसका नम क्लिटोन होता है और वो अलादिन को बिलकुल भी पसंद नी करता था फिर जब रात को अलादिन अपने होटल में सो रहा होता है कभी वहाँ पर क्लिटोन आता है और वो उसको किड्नैप कर लेता है वो उसे एक टॉर्चर रूम में लेके जाता है और वहाँ पर वो अलादिन को अपने हतियार दिखाता है जिससे वो उसे टॉर्चर करने वाला है पर अलादिन उसके हतियारों का मजा कुड़ाने लगता है जिससे गुसा होकर क्लिटाउन उसकी दाड़ी काड़ देता है फिर वो उसकी दाड़ी को जला देता है पर दाड़ी पर लगी आख से वो खुद भी जल जाता है दूसी तरफ अलादिन भी खुद को रस्यों से आजात कर लेता है और वहाँ से भाग जाता है अब अलादिन की दाड़ी कट जाने की वज़े से कोई भी उसे पैचान नी सकता था फिर अगले दिन अलादिन उसी जगह जाता है जहां पर उसे भाशन देना था तभी वहाँ पर देखता है कि उसका हमशकल उसके चाचा तामीर के साथ वहाँ पर भाशन देने के लिए जा रहा है और अब अलादिन ये सब देखकर समझ जाता है कि ये सारा खेल उसके चाचा तामीर का है अब अलादिन को बहुत ज़दा गुसा आ जाता है और वो रेलिंग तोड़ कर अंदर जाने की कोशिश करता है पर तभी सिक्योरिटी उस पर हमला कर देती है और वो नीचे गिर जाता है तभी वह पर जोई नाम की एक लड़की आती है और वो उसे स्कूटी पर बिठा कर वह से चला जाता है अब अलादिन सडकों पर बटकरा होता है और तभी वहां उससे नदाल दिखता है जिसे उसने कई सालों पहले मरवा दिया था अलादिन नदाल को जिंदा देखकर है और वो उसका पीछा करने लगता है पीछा करते वे अलादिन एक बार में पहुंच जाता पर उनमेंसे कोई भी मरा नहीं था और वो सब भाग कर अमेरिका आ गए थे इसके बाद वो सभी अलादिन को पकड़ लेते हैं और उसे मारने की कोशिश करते हैं वो अलादिन को टपकाने ही वाले होते हैं कि तभी हमाप नदाल आ जाता है और उन सबी को बोलता है कि ये मेरा कजन है दरसल यहाँ पर नदाल ने अलादिन को पहचाल लिया था इसके बाद नदाल उससे पूछता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो तो अलादिन उसे बताता है कि उसकी चाचा तामीर ने उसे दोका दिया और वो वाडिया पर कबजा करना चाते हैं फिर अलादिन नदाल को बोलता है कि तुम्हें मेरी हेल्प करनी होगी जिसपर नदाल मान तो जाता है पर वो उसे बोलता है कि मुझे मेरी नोकरी वापस चाहिए जिसपर अलादिन भी मान जाता है फिर एगले दिन अलादिन और नदाल उस होटल के पास जाते हैं जहां पर अलादिन का हम शकल रहता है तब ही मपर अलादिन जोई को देखता है और उससे छुपने लगता है फिर नदाल उसे पूछता है कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो तो अलादिन उसे बताता है कि मुझे व नदाल का कॉल आता है और वो से बताता है कि मैंने सारा प्लैन बना लिया है हम कैंटीन के सामान के बहाने से उस होटल में जाएंगे और वहाँ पर नकली अलादिन को हटा कर उसकी जगह असली अलादिन को ले आएंगे अब अलादिन को यह प्लैन अच्छा लगता है और इसक पर फिर भी वो उस औरत की सक्सेस्फुल डिलिवरी करवा देता है अब यह देखकर जोई भी अलादिन से इंप्रेस हो जाती है और उसे उससे प्यार हो जाता है फिर जोई अलादिन को बोलती है कि वो अपनी पूरी जिंदेगी उसके साथ बिताना चाती है पर इस से पहले अलादिन उसे बोलता है कि मैं तुम्हे कुछ बताना चाहता हूँ और फिर वो जोई को अपनी सच्चा ही बता देता है अब सब कुस्छ जानने के बाद जोई उसे बहुत गुसा हो जाती है और वो उसे वहां से जाने के लिए बोलती है फिर अलादिन जब सड़कों पर घूम रहा होता है तो वो टीवी पर देखता है कि वाडिया के लोग उसके जाने से बहुत ज़्यदा खुश है और वो अपने देश में डिक्टेटरशिप नहीं चाते अब यह सब देखकर अलादिन को लगता है कि शयद उसे कोई भी पसंद नहीं करता है इसलिए वो डिसाइट करता है कि वो अपनी जान दे देगा फिर वो एक पूल से कूद कर अपनी जन देने ही वाला होता है कि तभी मपन नदाल आ जाता है और उसे समझाने लगता है अब अलादिन भी नदाल की बात को मान जाता है और वो उपने मरने का प्लैन कैंसिल कर देता है फिर अगले दिन अलादिन नदाल के साथ मिलकर बहुती मुश्किल से उस होटल के कमरे में चला जाता है और वहाँ पर वो नकली अलादिन को भगा कर खुद उसकी जगे ले लेता है इसके बाद इलादिन उस मंज पर जाता है, जहां पर आज वाडिया का नैया सविधान पड़ा जाना है इसी दौरान इलादिन उस पेपर को फार देता है, जिसमें लिखा था कि वाडिया में अब डेमोक्रेसी चलेगी फिर अलादिन ये बोलने ही वाला होता है कि वाडिया में हमेशे डिक्टेटर्शिप चलेगी पर तभी वहाँ पर जोई आ जाती है और उसको देखते ही अलादिन अपना मन बदल देता है और वो एलान करता है कि वाडिया में अब डिक्टेटर्शिप नहीं होगी बलकि वहा पर तब ही वहाँ पर तामीर अलादिन पर गोली चला देता है अब वो गोली अलादिन को लगने ही वाली होती है पर तब ही वहाँ पर उसका हमशकल आ जाता है और वो गोली उसको लग जाती है इसके बद अलादिन जोई को भी अपने साथ वाडिया ले जाता है और उसके शादी के दुरान जोई उसे बताती है कि वो एक जोईश है जिसको सुनकर अलादिन को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और वो जोई को भी मरवाने के लिए बोल देता है और कुछ इसी तरह से ये फिल्म यहीं खत्म हो जाती है